नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका फिर से एक नई वेकेंसी के साथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSIR नीरी यानि National Environmental Engineering Research Institute की तरफ से Civil Engineers के लिए वेकेंसी आयो ही है बात करें आपके selection process की तो यहाँ पर ना तो कोई आपका exam होना है ना ही आपकी कोई examination fees लगने वाली है इंटर्वीव होना है वो भी आपका online अगर आप इसके लिए interested होते हैं eligible होते हैं तो आप अपने phone से easily apply कर सकते हैं चाहे आप कहीं पर job कर रहे हूं या आप किसी competitive exams की तयारी कर रहे हैं तो आप अपने घर से जो easily interview attend कर सकते हैं बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में discuss करने वाले हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि civil engineering से समबंधित किसी भी latest job का update आप से मिसना हो और आप premium type jobs के लिए हमारे telegram चैनल और whatsapp ग्रूप से भी join होकर रह सकते हैं लिंक वीडियो के description में दिया गया है यह post आपकी निकल कर आ रही है CSIR नीरी नागपुर की तरफ से engagement for R&D project staff through online interview यह रहा आपका advertisement number बात करें आपके last date of online application की तो यह आपकी 25 अगस्त 2022 रखी गई है आप logistics से पहले अपना form online कर दें बात करें आपकी name of positions की तो आपकी name of positions यहाँ पर रहने वाली है project associate one essential qualification में आपसे b.b.tech मांगा गया है civil engineering में बात करें आपकी maximum age limit की तो यहाँ पर आपकी maximum age limit आपकी 35 यह रखी गई है और आपको government rule के हिसाब से age relaxation भी देखने को मिलेगा salary यहाँ पर आपकी 31,000 रुपे plus आपको HR भी मिलने वाला है selection process यहाँ पर आपका online interview के माध्यम से होने वाला है आप all over India कहीं से भी है आप इसके लिए apply कर सकते हैं और इसके साथ साथ जो यह post निकाली गई है यह आपकी contract base पर रहने वाली है यहाँ पर बताया गया है candidates are not required to pay any application fees यहाँ पर आपको कोई भी application fees नहीं pay करनी है और जो भी दोस्त हमारे final year में हैं वो लोग यहाँ पर apply नहीं कर सकते हैं और भी यहाँ पर काफी चीज़े बताई गई हैं आप वीडियो को बाउच करके देख सकते हैं अब बात करते हैं कि आप इसके लिए कैसे apply कर सकते हैं तो apply link आपको नीचे description box में मिल जाएगा जैसे ही आप उस link पर click करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे अलग अलग details मांगी गई है जैसे आपसे यहाँ पर reference notification number मांगा गया है यहाँ पर आपको select करना है फिर आपको किस post के लिए यहाँ पर apply करने वाले हैं जैसे यहाँ पर post निकली हुई है project associate one की तो आपको यहाँ पर click करना है area और discipline आपसे मागा गया है कि आप किस से करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमने engineering कर दिया है फिर आपको यहाँ पर अपना पूरा नाम भरना है फिर आपकी DOB ठीक है यहाँ पर आपकी age जो है closing date जैसे इनकी 25 अगस्त रखी गई है उसके हिसाब से आपकी date DOB क्या हो रही है यहाँ पर आपको अपनी category select करनी है यहाँ से आपको gender फिर आपको जो है आपका communication address यहाँ पर fill up करना है permanent address फिर यहाँ पर आपको अपने mobile number निकला है next यहाँ पर आपको अपनी email fill up करनी है skype ID यहाँ पर जैसे ही आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपसे qualification के बारे में मांगा गया है SSC, HSC, graduation आपकी post graduation या अगर आपने PhD कर रखिए उसके साब से यहाँ पर आपको subject, आपकी university goal किस year के आप pass out है percentage आपके कितनी है यह सारी जानकारी आपको fill up करनी है अगर आप gate qualify है तो आप यहाँ पर fill up कर सकते है next करने के बाद अगर आपके पास कोई experience है किसी भी organization का कब से लेकर कब तक का if of work जो है कैसा था यहाँ पर आपको total कितनी है का experience है यह आप यहाँ पर fill up कर सकते है यह सारी जानकारी आपको truly fill करने के बाद आपको क्या करना है I agree पे click करना है और आपको submit के उपर click करना है अब आपका form apply हो चुका है जो भी दोस्त हमारे इसके लिए short list होते हैं उन्हें email के माध्यम से संपर्क किया जाएगा और आपका online interview conduct कराया जाएगा तो अभी के लिए इतना ही वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you, शुक्रिया वीडियो पसंद आई हो तो like करें, share करें चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर करें